Good morning friends, welcome to study with Neelam. आज हम देखेंगे 16 और 17 जनवरी 2022 के सभी daily best current affairs question. चलिए तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रही विश्वनाथन समिति का संबंध निम्न में से किस क्षेत्र से है? ईडब्ल्यूएस और ओबीसी आरक्षण से, तो इससे संबंधित समिति कौन सी है? अजय भूषण समिति। कौन सी है? अजय भूषण समिति। ओके, आईपीसी 153 सीबी और 550 ए समिति, तो ये इसी से संबंधित है। ये जो सेक्शन है, ये धारा है, ये विश्वनाथन समिति के द्वारा प्रस्तावित की गई थी। और विवाह की जो आयु है 18 वर्ष से 21 वर्ष करने के लिए इसलिए कौन सी समिति बनी थी? तो ये याद रखिएगा, जया जेटली समिति। जया जेटली समिति की अध्यक्षता में ये अवधारणा दी गई थी। ओके, हाल ही में उत्तराखंड पुलिस ने हरिद्वार धर्म संसद में बोले गए शब्द कौन सा हेट स्पीच बोली गई थी, यहाँ पर आप लोगों को पता होगा, न्यूज़ में सुना होगा आपने, एक व्यक्ति की गिरफ्तारी हुई। तो गिरफ्तारी किसकी की गई है? वसीम रिजवी, जिन्होंने हिंदू धर्म ग्रहण कर लिया, जितेंद्र त्यागी नाम रख लिया है अब उन्होंने, तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। विश्वनाथन समिति का गठन 2019 में किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे। इसके अनुसार इंडियन पीनल कोड आईपीसी की धारा 153 सीबी और धारा 505 ए शामिल करने का प्रस्ताव किया गया था। ये दोनों जो धाराएं हैं ये हेट स्पीच के प्रति सजा का प्रावधान करती हैं। इस समिति ने धर्म, जाति, रंग, लिंग आदि के आधार पर अपराध करने के लिए उकसाने को लेकर उपरोक्त सेक्शन या धाराओं को शामिल करने का प्रस्ताव किया था। इस समिति ने दो साल तक की सजा, मतलब कोई भी व्यक्ति किसी भी दूसरे व्यक्ति को धर्म, जाति, लिंग, रंग आदि के आधार पर हेट स्पीच करता है या किसी के उकसा, कोई उकसाता है उसे और वो तभी ये काम करता है, तो उसे दो साल तक की सजा और पाँच हजार तक के जुर्माना लगाने का प्रावधान इस समिति की तरफ से ऐसा प्रस्ताव दिया गया था। तो याद रखेंगे विश्वनाथन समिति 2019। देख लेते हैं आज का जीके ज्ञान। स्टार्टअप इंडिया नवाचार सप्ताह कब से कब तक मनाया गया? 10 से लेकर 16 जनवरी 2022 तक मनाया गया स्टार्टअप इंडिया नवाचार सप्ताह 10 से 16 जनवरी। समृद्ध पोर्टल, समृद्ध पोर्टल का संबंध किससे है? तो ये इलेक्ट्रॉनिकी एवं आईटी जो मिनिस्ट्री है उससे संबंधित है, उसके द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। और इस पोर्टल पर क्या होगा? तो इस पोर्टल पर स्टार्टअप्स से जुड़ी सारी इंफॉर्मेशन आपको प्राप्त होंगी। ठीक है, Samriddh portal. Startup India seed funds में कितने करोड़ का बनाया गया था ये फंड्स? तो याद रखिएगा एक हजार करोड़ रुपए का ये फंड्स बनाया गया था। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया जाता है 16 अक्टूबर। 16 अक्टूबर को ही क्यों मनाते हैं? 16 अक्टूबर 1944 को किसकी स्थापना हुई थी? तो ये हुई थी Food and agriculture organisation FAO की। फाओ का हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा? तो ये मिलेगा रोम, इटली में। ओके, याद रखेंगे। नल से स्वच्छ जल देने वाला पहला शहर कौन सा बन गया है? तो ये ओडिशा का पुरी बन गया है पहला शहर जो नल से स्वच्छ जल देगा। ओके, ओडिशा की बात है, ओडिशा की कैपिटल क्या है भाई? भुवनेश्वर है। यहाँ के सीएम कौन है? तो सीएम है नवीन पटनायक। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा ईएसजी निम्नलिखित में से किससे संबंधित हो? तो राइट आंसर होगा ये क्या है? एक म्यूचुअल फंड है ईएसजी। ईएसजी एक प्रकार का म्यूचुअल फंड है। इस फंड का पैसा उन कंपनियों में निवेश किया जाता है जो पर्यावरण, सामाजिक रिस्पॉन्सिबिलिटी या सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, कॉरपोरेट गवर्नेंस पर ज़्यादा फोकस करती हैं। ठीक है, तो ई से इन्वायरमेंट, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी और कॉरपोरेट गवर्नेंस, इनके शॉर्ट फॉर्म से ईएसजी म्यूचुअल फंड बना है। इस फंड का regulation security and exchange board of India यानी सेबी के द्वारा किया जाता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, टी सेतु पुल का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? तो राइट आंसर होगा महानदी। टी सेतु पुल का निर्माण महानदी पर किया जा रहा है। किस राज्य में किया जा रहा है? तो ओडिशा राज्य में किया जा रहा है। किसका निर्माण? टी सेतु पुल का। टी सेतु पुल का निर्माण महानदी पर। महानदी पर ही देश का सबसे लंबा बांध बना हुआ है। क्या नाम है देश के सबसे लंबे बांध का? तो याद रखिएगा क्या नाम है? हीराकुंड बांध। कहाँ पर है? महानदी पर है, ओडिशा में, हीराकुंड बांध। नेक्स्ट देखते हैं, मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता? साइलिन फोर्ड ने। साइलिन फोर्ड कहाँ से है? यूएसए से है। अब देखो मिसेज इंडिया 2000, मिसेज वर्ल्ड 2022 तो हमें पता चल गया साइलिन फोर्ड यूएसए की है, लेकिन इसी प्रतियोगिता में जो नेशनल कॉस्ट्यूम है अवार्ड वो भी जीता है एक भारतीय के द्वारा, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इनने पहने थे कौन से वस्त्र? कुंडलियन चक्र वस्त्र पहने थे। किसने? नवदीप कौर ने। कहाँ की है नवदीप कौर? तो ये ओडिशा के राउरकेला की हैं और इन्होंने जीता है इस प्रतियोगिता में कुंडलियन चक्र वस्त्र के लिए नेशनल कॉस्ट्यूम अवार्ड। ओके, याद रखेंगे। सत्तरवीं मिस यूनिवर्स का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हरनाज कौर संधू ने जीता है। हरनाज कौर संधू। ओके, ये भारत की तीसरी जो है महिला बन गई हैं जिन्होंने मिस यूनिवर्स का खिताब जीता। पहला किसने जीता था? तो ये फातिमा रीता फारिया। दूसरी कौन थी आपकी? सुस्मिता सेन। और तीसरी कौन बन गई है? तो ये बन गई है Harnaaz Kaur Sandhu. World badminton championship में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? रजत पदक पहली बार जीता, इसलिए इंपॉर्टेंट है किदाम्बी श्रीकांत और बहुत ही प्रसिद्ध बैडमिंटन के खिलाड़ी हैं किदाम्बी श्रीकांत। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष भारतीय थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा सी, 15 जनवरी को मनाया जाता है। भारत में प्रतिवर्ष 15 जनवरी को थल सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी दिन 1949 में, 15 जनवरी 1949 में फील्ड मार्शल के एम करियप्पा ने ब्रिटिश जनरल फ्रांसिस बुचेर से इंडियन आर्मी का चार्ज अपने हाथों में लिया था 15 जनवरी 1949 को। इसी उपलक्ष्य में हर साल 15 जनवरी को थल सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे को ब्रिटिश इंडियन आर्मी की स्थापना की गई थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी के बाद भी 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास तक इंडियन आर्मी का चीफ कोई भी भारतीय नहीं था। कौन थे? अंग्रेज ही थे। क्लियर? नेक्स्ट देखते हैं, 12 सालों बाद पुष्कर महोत्सव का आयोजन हुआ। देखो यहाँ पुष्कर मेले की बात नहीं कर रहे हैं हम, किसकी बात कर रहे हैं? पुष्कर महोत्सव की। तो कहाँ आयोजित हुआ 12 सालों के बाद? ये जम्मू एंड कश्मीर में। याद रखेंगे पुष्कर महोत्सव जे एंड के। हॉर्नबिल फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? नागालैंड में। हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में। विनय कुमार सक्सेना किसके अध्यक्ष हैं? खादी एवं ग्राम उद्योग आयोग के अध्यक्ष हैं। खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग के अध्यक्ष विनय कुमार सक्सेना। और विनय कुमार त्रिपाठी, इससे मिलता जुलता नाम है, तो वो कौन बने हैं? विनय कुमार त्रिपाठी बने हैं आपके रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ, याद रखेंगे। ओके, हाइबोडोंट शार्क के अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो ये थार का जो मरुस्थल है हमारे देश में, कहाँ पर है? जैसलमेर, जैसलमेर राजस्थान में, यहाँ से मिले हैं हाइबोडोंट शार्क के अवशेष। स्टार्टअप योजना कब प्रारंभ हुई? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 16 जनवरी 2016 को प्रारंभ हुई स्टार्टअप योजना। ओके, स्टार्टअप वीक्स कब मनाया? 10 से लेके 22 जनवरी दो, 16 जनवरी 2022 तक क्या मनाया हमने स्टार्टअप वीक्स। समृद्ध पोर्टल का संबंध किससे है? स्टार्टअप से है। स्टार्टअप जो सीड्स फंड है वो कितने का है? 1000 करोड़ रुपए का है। तो ये सारे पॉइंट आप याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में समाचारों में चर्चा में रहा मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, या इसे हम कहेंगे हिंदी में आदर्श आचार संहिता से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करके गलत कथन का चयन करें। इसका उद्देश्य स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करना है, तो ये सही है। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट पहली बार 1960 में लागू हुआ था, ये भी सही है। इसका पहली बार प्रयोग केरल में किया गया, ये भी सही है। वर्तमान में उत्तराखंड से चर्चा में आया, ये गलत है। ये वर्तमान में यूपी से चर्चा में आया है, उत्तर प्रदेश से। हाल ही में चुनाव आयोग ने उत्तर प्रदेश में मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को सही से लागू न कर पाने के कारण पुलिस स्टेशन के एक एसएचओ को सस्पेंड कर दिया। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में कुछ दिशा निर्देश होते हैं जिससे सभी राजनीतिक दलों, उनके प्रचारकों और उम्मीदवारों के द्वारा पालन करना होता है।
इसका उद्देश्य स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करना है। पहली बार 1960 में मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट केरल के विधानसभा चुनाव के दौरान लागू किया गया था। ज्ञात है कि चुनाव आयोग द्वारा जिस दिन चुनाव की तारीखों की घोषणा की जाती है, उसी दिन से मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू हो जाता है एवं चुनाव के पूरा होने तक रहता है। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के प्रावधानों के अंतर्गत राजनीतिक दलों एवं उम्मीदवारों द्वारा सोशल मीडिया सहित इंटरनेट पर अपलोड किए गए पोस्ट पर भी इसमें शामिल किए जाते हैं। मतलब आप code, model code of conduct का उल्लंघन ऑनलाइन या सोशल मीडिया पर भी नहीं कर सकते हैं। ओके, कौन है हमारे मुख्य निर्वाचन आयुक्त? तो याद रखिएगा मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं सुशील चंद्रा। और मतदाता दिवस कब मनाते हैं हम? 25 जनवरी को मनाते हैं। क्यों? क्योंकि 25 जनवरी 1950 को किसकी स्थापना हुई थी? निर्वाचन आयोग की हुई थी। 1989 निर्वाचन आयोग कितने सदस्यीय है? तीन सदस्यीय है। मतलब यहाँ पर एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है, दो निर्वाचन आयुक्त होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य का नगर निगम दुनिया का एकमात्र ऐसा नगर निगम है जहां व्हाट्सएप चैटबॉट पर 80 से अधिक नागरिक सेवाएं दी जाती हैं? तो राइट आंसर होगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र का बृहन्मुंबई नगर निगम। महाराष्ट्र दुनिया का एकमात्र ऐसा नगर निगम बन गया है जिसके पास व्हाट्सएप चैटबॉट पर 80 से अधिक नागरिक आधारित सेवाएं दी जाती हैं। इसके तहत शहर में नागरिकों, पर्यटकों और व्यवसायों के लिए सेवाएं दी जाएंगी। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने वर्चुअली इस सेवा का उद्घाटन किया। महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। क्यों थे चर्चा में? इन्होंने जो बजरंगी भाईजान मूवी की छोटी बच्ची का किरदार निभाने वाली हर्षाली मल्होत्रा हैं, तो उन हर्षाली मल्होत्रा को क्या दिया था? बारहवें बाबा साहेब अंबेडकर पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया था। किसने? भगत सिंह कोश्यारी ने। याद रखेंगे। यह सेवा मराठी और अंग्रेजी दोनों भाषा में 24 घंटे सातों दिन उपलब्ध होगी। नेक्स्ट है, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाते हैं। क्यों? क्योंकि 10 जनवरी 1975 को नागपुर में पहला विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था और इसी दिन को यादगार बनाने के लिए 2006 में जो हमारे पूर्व प्रधानमंत्री हैं मनमोहन सिंह, उनके द्वारा 2006 में इस दिन की शुरुआत की गई थी, विश्व हिंदी दिवस। और राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाते हैं? 14 सितंबर को मनाते हैं, क्योंकि हिंदी को हमने मान्यता दी थी। ठीक है। पंडित बिरजू महाराज का संबंध किस क्षेत्र से है? तो इनका संबंध है कथक से। कथक नर्तक थे और हाल ही में इनका निधन हो गया है, याद रखेंगे। 1986 में इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। कमाल खान का हाल ही में निधन हो गया। ये क्या थे? ये पत्रकार थे। हार्ट अटैक के कारण इनका हाल ही में निधन हो गया है। इंदु मल्होत्रा की अध्यक्षता में किससे संबंधित समिति बनी? तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पीएम सुरक्षा से जुड़ी जो चूक हुई थी पंजाब के फिरोजपुर में, उससे रिलेटेड जो समिति है उसकी अध्यक्ष कौन बनी है? इंदु मल्होत्रा।
इंदु मल्होत्रा से जुड़ा हुआ एक पॉइंट आप याद रखेंगे कि इंदु मल्होत्रा पहली ऐसी महिला वकील हैं जो जज होने, वकील से क्या बनी थी, ये सुप्रीम कोर्ट में जज बनी थी। ओके, अब रिटायर्ड हो चुकी हैं। देश का पहला इको टूरिज्म गांव कौन सा है? तो याद रखेंगे देश का पहला इको टूरिज्म गांव है कुबलुंगी। ये कहाँ पर है? केरल में। और कुबलुंगी भी अभी चर्चा में था, तो इसे हम डिस्कस करेंगे आगे। हाल ही में तिरुवल्लुवर दिवस मनाया गया, इसका संबंध निम्न में से किस राज्य से है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा बी, तमिलनाडु से। तमिल में कभी कवि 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 है ना, कवि होगा यहाँ पर कवि, कवि और दार्शनिक तिरुवल्लुवर को एक सांस्कृतिक प्रतीक माना जाता है। उनके योगदान का सम्मान करने के उद्देश्य से पोंगल समारोह के दौरान 15 या 16 जनवरी को तिरुवल्लुवर दिवस मनाया जाता है। या तो 15 को होगा या 16 जनवरी को होगा। वर्ष 2022 में यह 15 जनवरी को मनाया गया है। 1930 के दशक में यह दिवस 17 और 18 मई को मनाया जाता था, लेकिन हाल के वर्षों में यह जनवरी में मनाया जाने लगा है। मायलापुर के एकेम्बेश्वर परिसर में एकेश, एकेम्बेश्वर मंदिर परिसर में एक मंदिर तिरुवल्लुवर को भी समर्पित है। ओके, याद रखिएगा, तिरुकुरल तिरुवल्लुवर की रचना है। इसके तीन भाग हैं, धर्म, अर्थ और कर्म पर शिक्षा में विभाजित किया गया। तो इनकी रचना को आप याद रखेंगे, तिरुक्कुरल। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं आज का जीके ज्ञान। राष्ट्रीय बिलियर्ड्स खिताब 2021 किसने जीता है? तो राइट आंसर होगा पंकज आडवाणी ने। ये इनका बारहवां खिताब है, ठीक है, याद रखिएगा, पंकज आडवाणी बिलियर्ड्स के खिलाड़ी हैं, ठीक है। 2021 में इन्होंने नेशनल बिलियर्ड्स अवार्ड जीत लिया है और ये इनका बारहवां खिताब है। यूनिकॉर्न क्या होते हैं? तो भाई याद रखिएगा, जो नए स्टार्टअप्स कंपनियां होती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? यूनिकॉर्न कहा जाता है। ये सिर्फ फेसबुक एक यूनिकॉर्न था, ठीक है। हमारे देश में बहुत बड़े-बड़े अब यूनिकॉर्न आ गए और यूनिकॉर्न की श्रेणी में भारत विश्व में जो रैंकिंग है उसमें तीसरे स्थान पर आता है, ठीक है। भारत विश्व में कौन से स्थान पर है? स्टार्टअप जिन्हें यूनिकॉर्न कहा जाता है, बड़े स्टार्टअप्स होते हैं अरबों डॉलर के, तो उसमें भारत की रैंक तीसरी है। ब्रेल लिपि दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 4 जनवरी को मनाया जाता है, लुइस ब्रेल के जन्म दिवस के रूप में। और जो ब्लाइंड लोग होते हैं उनके लिए 6 डॉट होते हैं ब्रेल लिपि में, इसी के द्वारा इन्हें ही टच करके वो पढ़ना और समझना सीखते हैं। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 9 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। 9 जनवरी 1915 को गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे। 2003 से भारत में प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जा रहा है। पहला केंद्र शासित प्रदेश जिसमें 15 से 18 वर्ष तक के बच्चों का 100% टीकाकरण हुआ, तो ये राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा क्या? लक्षद्वीप। कहाँ पर हुआ है? लक्षद्वीप में।
हाल ही में चर्चा में रहे जल्लीकट्टू से संबंधित गलत कथन पर विचार करें। क्या है पहला पॉइंट? सांड को बस में करने की प्रथा जो हड़प्पा सभ्यता में भी विद्यमान थी, राइट है। जल्लीकट्टू शब्द की उत्पत्ति तमिल शब्द सल्लीकासु से हुई है, ये भी सही है। सल्लीकासु का अर्थ है सिक्के और कट्टू, बिल्कुल सही है। सांड के सींग से बांधा गया अन्न का थैला, ये गलत है। सांड के सींग से जो अन्न का थैला नहीं बनता, ये पैसे का थैला बनता है और उसी के लिए सारी लड़ाई होती है। हाल ही में तमिलनाडु में पोंगल दिवस पर आयोजित जल्लीकट्टू पर्व के दौरान एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई। जल्लीकट्टू शब्द की उत्पत्ति तमिल शब्द सल्लीकासु से हुई है, जिसका अर्थ है सिक्के और कट्टू। इससे तात्पर्य है पुरस्कार राशि के थैले को सांड के सींगों से बांधना। सांड को वश में करने की प्रथा हड़प्पा सभ्यता में विद्यमान थी। मोहनजोदाड़ो से मिली मोहर में बैल को वश में करने की प्रथा का उल्लेख मिलता है। इस खेल को एक, इस खेल को इरु थाजुवाल और एम्बोरेसिंग द बुल भी कहा जाता है। तो ये इसके उपनाम भी आप याद रखें। नेक्स्ट है जनजाति गौरव दिवस। तो कब मनाया गया? पंद्रह नवंबर को मनाया गया जनजाति गौरव दिवस। पंद्रह नवंबर को किसका वो होता है, हम मनाते हैं? तो हम मनाते हैं बिरसा मुंडा जयंती, ठीक है, बिरसा मुंडा जयंती। तो इस बिरसा मुंडा जयंती को ही अब किस रूप में जाना जाएगा? जनजातीय गौरव दिवस के रूप में, ओके। संविधान दिवस कब मनाते हैं? तो ये मनाते हैं 26 नवंबर को। कब मनाते हैं? 26 नवंबर को। ये भी मोदी सरकार के द्वारा शुरू किया गया और ये भी मोदी सरकार के द्वारा ही शुरू किया गया है, ठीक है, याद रखना। वीर बाल दिवस ये चार साहिबजादों को श्रद्धांजलि देने के लिए ये भी मोदी गवर्नमेंट के द्वारा दो हज़ार बाईस इक्कीस में शुरू किया गया 26 दिसंबर को। क्या मनाया जाएगा? प्रतिवर्ष वीर बाल दिवस मनाया जाएगा। हाल ही में कौन सा भारतीय सेना दिवस मनाया गया है? तो याद रखिएगा ये मनाया गया है चौहत्तरवां भारतीय सेना दिवस। कब मनाया? 15 जनवरी 2022 को मनाया है। सशस्त्र बल वयोवृद्ध दिवस कब मनाते हैं? तो ये 14 जनवरी को मनाते हैं, जो हमारे रिटायर्ड सैनिक होते हैं उनके लिए। हाल ही में आर्मी ने किस फैशन इंस्टीट्यूट की मदद से डिजाइन की गई नई कॉम्बैट यूनिफॉर्म को पेश किया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर एन I F T के द्वारा डिजाइन की गई है ये नई कॉम्बैट ड्रेस। हाल ही में राष्ट्रीय थल सेना दिवस 15 जनवरी 2022 को आर्मी द्वारा नई कॉम्बैट यूनिफॉर्म को पेश किया गया। National institute of fashion technology के द्वारा इस नई यूनिफॉर्म को डिजाइन किया गया है। अगस्त 2022 तक इंडियन आर्मी के सभी जवानों तक इस नई कॉम्बैट यूनिफॉर्म को लागू कर दिया जाएगा। यह यूनिफॉर्म जवानों के लिए हल्की और आरामदायक होगी। साथ ही इसमें उन रंगों का प्रयोग किया गया है जो आसानी से नजर नहीं आएंगे, जिससे क्या होगा, ऑपरेशन करने में आसानी होगी, छुपने में आसानी होगी। इस नई कॉम्बैट यूनिफॉर्म में 70 और 30 के अनुपात में क्रमशः कॉटन और पॉलिस्टर का उपयोग किया गया है। वर्तमान में हमारे आर्मी चीफ कौन है?
एम एम नरवणे हैं। ओके, याद रखिएगा, एम एम नरवणे हैं। नेक्स्ट है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्मदिन कब होता है? तो ये 23 जनवरी को होता है। और 23 जनवरी को किस रूप में मनाता है? सरकार ने किस रूप में घोषित कर दिया है? पराक्रम दिवस के रूप में। किस रूप में? पराक्रम दिवस। तो कब मनाया जाएगा? 23 जनवरी को। किसका जन्मदिन? नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्मदिन। ओके, इसके साथ ही याद रखिएगा जो कालका शिमला ट्रेन है इसका नाम भी क्या कर दिया गया? नेताजी एक्सप्रेस कर दिया गया है, तो वो भी ध्यान रखिएगा। 26 जनवरी जो गणतंत्र दिवस 2022 है इसके मुख्य अतिथि कौन होंगे? तो पांच मध्य एशियाई देश होंगे। कौन कौन से? उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और आपका कजाकिस्तान। ठीक है, इन सभी को आप याद रखेंगे। नेशनल स्टार्टअप डे ये कब मनाया जाएगा? 16 जनवरी को मनाया जाएगा, हाल ही में घोषित किया गया है 16 जनवरी नेशनल स्टार्टअप्स डे। मैंने आपको अभी बताया नेशनल स्टार्टअप्स जो योजना थी वो 16 जनवरी 2016 को शुरू हुई थी, इसलिए 16 जो जनवरी है इसे यादगार बनाने के लिए क्या करा गया, इसको नेशनल स्टार्टअप के रूप में शामिल कर लिया गया है। अब नेशनल स्टार्टअप डे मनाएंगे हम हर साल 16 जनवरी को। विभाजन विभीषिका दिवस, ये भी आपको याद होगा, ये 14 अगस्त को मनाया जाता है। जो हमारे देश का विभाजन हुआ उसके समय जो विभीषिका हुई उसके याद में जो लोगों को क्या हुआ, लोगों का उत्पीड़न हुआ, ठीक है, लोगों को जो तकलीफ हुई, तो उसे हम मनाएंगे विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस 14 अगस्त। राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाएगा? 31 अक्टूबर को। किसका जन्मदिन? सरदार पटेल का। ओके, एकता। और एकता नगर रेलवे स्टेशन अभी कहाँ पर है? गुजरात में। एकता नगर रेलवे स्टेशन गुजरात, ये सरदार पटेल के नाम पर ही रखा गया है। तो ये जो सारे दिवस थे इनकी खासियत ये है कि ये अभी घोषित किए गए हैं मोदी सरकार के द्वारा। अभी का मतलब है कि जो मोदी सरकार के 7-8 साल का जो टाइम पीरियड है इसी में ये सारे दिवस घोषित हुए हैं, तो ये सभी हमें ध्यान रखना है। हाल ही में भारत ने ब्रह्मोस मिसाइल का पहला निर्यात ऑर्डर किस देश से हासिल किया? राइट आंसर होगा फिलीपींस। किससे? फिलीपींस से। हाल ही में भारत ने ब्रह्मोस मिसाइल का पहला निर्यात ऑर्डर फिलीपींस से हासिल कर लिया है। यह ब्रह्मोस मिसाइल ऑर्डर लगभग 374 मिलियन का है। भारत पहली बार ब्रह्मोस मिसाइल का निर्यात कर रहा है। ब्रह्मोस मिसाइल को भारत और रूस के सहयोग से डिजाइन किया गया था। वर्तमान में आधुनिक सुपरसोनिक मिसाइलों में से ब्रह्मोस एक महत्वपूर्ण मिसाइल है। भारत की ब्रह्मपुत्र और रूस की मास्को नदी के नामों पर इस मिसाइल का नाम ब्रह्मोस रखा गया था।
यह एक कम दूरी की रैमजेट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। इस मिसाइल को जल, थल, वायु से छोड़ा जा सकता है। इसके साथ ही इसे जो आपके लड़ाकू जहाज़ हैं उन पर से भी समुद्र से, पनडुब्बी से, सबमरीन से इन्हें छोड़ा जा सकता है। यह जो मिस-, मिस-, मिसाइल है ये भूल दागो और भूल जाओ के सिद्धांत पर कार्य करती है। इसकी गति थ्री मैक से अधिक होती है। मैक मतलब ध्वनि की गति से तीन गुना अधिक होती है। SIPRI, SIPRI Stockholm Peace Research Institute है, इसके द्वारा एक रिपोर्ट जारी की जाती है। वर्ष 2021 की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2016 से 2020 के मध्य हथियारों को निर्यात करने वाले देशों की श्रेणी में भारत का स्थान कौन सा था? चौबीसवां था। ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा। मतलब अब हम हथियार निर्यात करने में धीरे-धीरे आगे बढ़ रहे हैं। और आपने देखा होगा विश्व में बहुत सारे जो समृद्ध देश हैं, आज आप रूस को ले लीजिए, जर्मनी, अमेरिका, चाइना, इजराइल, इन लोगों के जो सबसे बड़े डेवलपमेंट का एक बड़ा कारण है तो वो है हथियार इंडस्ट्रीज। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में निम्न में से किस औद्योगिक समूह के द्वारा इस्पात और नवीकरणीय ऊर्जा में व्यापार की संभावना तलाशने के लिए दक्षिण कोरिया की पॉस्को कंपनी के साथ समझौता किया है? राइट आंसर होगा अडानी ग्रुप ने किया है ये समझौता। किस क्षेत्र में? तो नवीकरणीय ऊर्जा और स्टील के क्षेत्र में। हाल ही में नई औद्योगिक संभावनाओं की तलाश के लिए इस्पात और नवीकरणीय ऊर्जा में अडानी ग्रुप के द्वारा दक्षिण कोरिया की पॉस्को कंपनी के साथ समझौता किया गया। इस समझौते के तहत गुजरात में लगभग डॉलर पाँच अरब के निवेश से एक इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट की स्थापना की जाएगी। अडानी ग्रुप अब इस क्षेत्र में निवेश को बढ़ाएगा क्योंकि इस क्षेत्र में अडानी ग्रुप अभी तक नहीं उतरा था। ठीक है, तो अब ये यहाँ नया कंपटीशन जनरेट करेंगे। देश का विश्व में स्टील उत्पादन में दूसरा स्थान है। हमारे देश का विश्व में स्टील उत्पादन में कौन सा स्थान है? दूसरा। ठीक है, याद रखना। और अगर हम यदि उपभोग की बात करें किसके, तो यहाँ पर स्टील के उपभोग की अगर हम बात करें तो हमारा क्या स्थान आता है? तो हमारा स्थान आता है विश्व में तीसरा। ठीक है, उत्पादन में हम सेकंड हैं और उपभोग में हम तीसरे हैं। तो तीनों ही पॉइंट आप अच्छे से याद रखिएगा। हाल ही में World Badminton Federation junior ranking जनवरी 2022 में अंडर 19 गर्ल्स सिंगल श्रेणी में वर्ल्ड नंबर वन रैंकिंग हासिल करने वाली पहली भारतीय कौन बन गई है? राइट आंसर होगा तस्नीम मीर बन गई हैं। तस्नीम मीर बन गई हैं। हाल ही में World Badminton Federation junior ranking 2000 जनवरी 2022 में अंडर 19 गर्ल्स सिंगल श्रेणी में वर्ल्ड नंबर वन रैंकिंग हासिल करने वाली पहली हैं, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। पहली भारतीय महिला तस्नीम मीर बन गई हैं। 1800 अंकों के साथ वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन की जूनियर रैंकिंग में ये पहला स्थान पर पहुँची है। जूनियर की बात हो रही है, याद रखिएगा। ओके, ओके फ्रेंड्स, तो ये था हमारा सोलह और सत्रह जनवरी 2022 का Current Affairs. आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। आप हमें सभी डिफरेंट सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और वीडियो अगर पसंद आता है तो आप लोगों को पता है आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching and take care.